नमस्कार दोस्तों, बियर्चरी सेवने चल में आप से भी कहाँ बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों, दरवंगा से दिली का टिकेट वाए 11,000 के पार दिपाविले वो छट में घर आने के लिए हवाजाज के टिकेटों के लिए काफी महामारी चेखी रही थी कि अब यहां से लाटने के लिए भी लोगों के जेब हलकी से धीली पल चुगी है देली मूंबई वो बैंगलेडों के लिए बेस प्राइस से कई गुना अधिक कीमतों पर विमानों के टिकेट मिल रहे हैं ट्रेन के लंबी सफर से छुटकारा पानी के लिए लोग मन मसोर कर उची कीमतों में मजबूरन हवाजाज के टिकेट लेने को मजबूर हो चुगे हैं वही दरवकत से देली रोजाना दूख फ्लाइट के सिविधा है वही अगर तेरह नौबर के बात करें तो तेरह नौबर के लिए टिकेट लेने के मजबूरी है वही इन तेरह नौबर के अगर बात करें तो तेरह नौबर को 8,342 वो 9,323 रुपे में टिकेट उपलब्ध है यहां से 14 नौबर को मुंबे के लिए उड़ान भरने वाली फ्लाइट में टिकेट की दर 10,000 के पार चली गई है पहली फ्लाइट में टिकेट 9,812 रुपे में उपलब्ध है जबकि अगर दूसरी फ्लाइट के बात करें तो दूसरी फ्लाइट में लोगों को 10,899 रुपे खर्च करना पर रहा है मुंबे वद देली के मुकाबले बैंगलेट के लिए लोगों को कुछ कम पैसे खर्च करना पर रहा है हलांकि फिलाल उपलब्ध टिकेट बेस प्राइस से काफ़ी अधिक केमत में मिल रहे हैं दर्वंगा से बैंगलेटों के लिए सुक्रवारवर 13 नॉवंबर को 7,179 और 14 नॉवंबर को 7,693 रुपे में या तरी टिकेट बुक करवा रहे हैं वैसे इस थापना दिवस के बाद से ही केवल दर्वंगा ही नहीं बल्कि करीव करीव एक तरजिन जिलों के यातियों नहीं यहां से आवाग Competition दर्वंगा एयर पोर्लब्वी छेद्र के करिड़ नाम्चीर एयर पोर्ट की सूची में सुमार कर दिया है इसके बावजोद इनके फ्लाइट की कम संख्या की वज़े से उन्हें सफर करने के लिए आमोमन अपनी जेव हलकी धीली करनी पर रही है देने वो मुंबे के लिए फ्लाइट की संख्या में इजाफा होता है तो लोगों की जेवों पर बोच कम हो सकेगा तो दोस्तों ये था हमारा आज का रिपोर्ट और इसकी साथ में लेंगे आपसे विदास साथ ये दर्वादा की लोगल खबरें एवन दर्वादा एरपोर्ट से जुरीवी तमाम खबरों के लिए आप हमारे चल्पे बने रहें फिर बिलते लिए इस वीडियो में आपके साथ तब तके रिस सुलिया